बिम्सटेक समिट में pm modi का संबोधन, बिम्सटेक को सक्रिय करने की जरूरत है। बिम्सटेक की स्थापना को 25 साल पूरे हो गए हैं। पड़ोसी देशों को करीब लाने का ये मौका है। बिम्सटेक देशों को व्यापार बढ़ाना होगा। क्या कुछ कहा है पीएम ने अपने संबोधन में, सुनते हैं।
आप सबसे मिलकर मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ। बिम्सटेक की स्थापना का ये 25वां वर्ष है, इसलिए आज की summit को मैं विशेष रूप से महत्वपूर्ण मानता हूँ। इस लैंडमार्क summit के परिणाम बिम्सटेक के इतिहास में एक स्वर्णिम अध्याय लिखेंगे। एक्सेलेंसीज, पिछले दो सालों के चुनौतीपूर्ण माहौल में राष्ट्रपति राजपक्ष ने बिम्सटेक को कुशल नेतृत्व दिया है। सबसे पहले मैं उनका अभिनंदन करता हूँ। आज के चुनौतीपूर्ण वैश्विक परिप्रेक्ष्य में से हमारा क्षेत्र भी अछूता नहीं रहा है। हमारी अर्थव्यवस्थाएँ, हमारे लोग अभी भी कोविड 19 पेंडेमिक के दुष्प्रभावों को झेल रहे हैं। पिछले कुछ सप्ताहों के यूरोप के डेवलपमेंट्स ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के स्थायित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया है। इस संदर्भ में बिम्सटेक क्षेत्रीय सहयोग को और सक्रिय बनाना महत्वपूर्ण हो गया है। हमारी क्षेत्रीय सुरक्षा को अधिक प्राथमिकता देना भी अनिवार्य हो गया है। एक्सेलेंसी, आज हमारे बिम्सटेक चार्टर को एडॉप्ट किया जा रहा है। एक संस्थागत आर्किटेक्चर की ओर हमारे प्रयासों के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है। इसके लिए मैं अध्यक्ष महोदय का आभार व्यक्त करता हूँ। चार्टर में हमने हर दो साल में summit मीटिंग्स और सालाना विदेश मंत्रियों की बैठक का निर्णय लिया है। मैं इसका स्वागत करता हूँ। अब हमें अपना ध्यान इस बात पर फोकस करना चाहिए कि इस आर्किटेक्चर को और मजबूत कैसे बनाया जाए।